Hello guys, welcome back to Pariksha Guru academy. आज है आपका INDIAN POLITY का पार्ट 12। गाइस इससे पहले पार्ट 11 हो चुके हैं, आज आपका पार्ट 12 है। ठीक है, 440 क्वेश्चन जिसमें हो चुके हैं। और कितने क्वेश्चन करेंगे? लगभग 40 क्वेश्चन अपने करेंगे INDIAN POLITY के। ठीक है गाइस, आ जाओ सारे लोग, शुरू करते हैं। चलो देखते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं गाइस। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या बोलता है, 441 से शुरू करेंगे। मैं 1 1 1 और 2 करके बोलूँगा, आप समझ जाना, ठीक है, क्योंकि नंबर वाइज लिखे हुए हैं। किसी भाषा को राजभाषा का दर्जा कौन दे सकता है? राज्य विधानमंडल, राजभाषा आयोग, संसद या फिर राष्ट्रपति। तो किसी भाषा को राजभाषा का दर्जा कौन दे सकता है? तो इजी क्वेश्चन है, तो ऑप्शन सी संसद। तो किसी भी राजभाषा हो गया, किसी भी बाउंड्री मिलाना या बाउंड्री को अलग करना किसी राज्य से, या किसी को राज्य बनाना, या दो राज्य को एक राज्य को दो राज्य में डिवाइड करना, ये सारा काम आपका किसका होता है? संसद में प्रक्रिया शुरुआत होती है। और किसमें आता है ये आपका भाग 1 में। ठीक है, याद रखना, भाग 1 में ये सारी प्रक्रियाएं होती हैं। आर्टिकल 1 से 3, वो आर्टिकल 1 से 4, ठीक है, 3 नहीं, 1 से 4। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। 442 है तो ऐसी 443 होगा, मैं 3 बोलूँगा, ठीक है, समझ लेना आप। 2 नंबर क्या बोलता है, निम्नलिखित में से किस भाषा को भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है? संथाली, मिजो, मणिपुरी या फिर बोडो। ये बोडो होगा, ठीक है, बोडो। तो किस भाषा को 8वीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है? तो किसे शामिल नहीं किया गया है? तो ऑप्शन बी मिजो भाषा को शामिल नहीं किया गया है। आपको मैंने बताया था लास्ट संविधान संशोधन कब हुआ था आपका, जल्दी से बताओ। 91वां संविधान संशोधन। तो आपका 92वां संविधान संशोधन 2003 के द्वारा कितनी भाषाओं को ऐड किया गया? 4 भाषाओं को ऐड किया गया। किसे? BDMS। कैसे मैंने बताई भी थी, पहले भी ट्रिक बताई थी, BDMS, Bodo, Dogri, Maithili और संथाली। मणिपुरी पहले भी ऐड हो गई थी, ठीक है। और जिसमें क्या था आपके 22 भाषाएं जो है वो रजिस्टर्ड हैं। किसमें? संविधान संशोधन में, 8वीं अनुसूची में। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। अनुच्छेद 356 के तहत, अनुच्छेद 360, अनुच्छेद 352 या अनुच्छेद 356। राज्यों में, ठीक है, ध्यान से देना। देखो ऐसा क्वेश्चन क्या होता है, बहुत ज़्यादा चांस होते हैं कि क्वेश्चन गलत हो जाए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए और डी एक ही है, कोई नहीं, ऑप्शन ए कर लो चाहे डी कर लो, बात एक ही है, ठीक है, एक कट कर दो। अनुच्छेद 356 के तहत जो है राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। 352 क्या होता है? ये राष्ट्रीय आपात होता है। देश में अगर कोई बाहरी आक्रमण वगैरह या कोई युद्ध हो जाता है तो राष्ट्रीय आपात 352 के तहत लगता है। लेकिन राज्यों में अगर संवैधानिक तंत्र जो भी होता है, मतलब सिस्टम जो होता है वो खराब हो जाता है, तो अनुच्छेद 356 के तहत राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। 360 आपको पता ही है, फाइनेंशियल वित्तीय इमरजेंसी होती है। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। अनुच्छेद 352, 56, 60 का संबंध है। बहुत इजी क्वेश्चन। देखो मैं इजी क्वेश्चन क्यों ले लेता हूँ, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर पूछे गए क्वेश्चन है, P by P, ठीक है, प्रीवियस ईयर प्रश्न है जो कि पूछे गए हैं, इसी वजह से मैं आपको ले लेता हूँ ताकि आपको अंदाजा रहे कि हाँ क्वेश्चन कैसे आता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, आपातकाल से। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। राष्ट्रपति द्वारा किस आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? वित्तीय आपातकाल की, राष्ट्रीय आपातकाल की, राज्य संवैधानिक आपातकाल की या उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। वित्तीय आपातकाल की भी, राष्ट्रीय आपातकाल की भी और राज्य संवैधानिक आपातकाल की। क्वेश्चन नंबर 6, अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जा चुकी है? 2, 4, 3 या फिर 5। राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, 3 बार। ठीक है, कब कब? 62, 65 और 75। ठीक है, जो 75 वाला आपका किया गया था ये इंपॉर्टेंट है। 75 वाला ये इंदिरा गांधी जी के टाइम में किया गया था आपातकाल। ये किस लिए किया गया था कि देश के अंदर जो था वो संवैधानिक तंत्र मतलब सही से सिस्टम नहीं चल पा रहा था, इसी वजह से 1975 को आपातकाल घोषित किया गया था। बाकी ये था आपका चीन से युद्ध, ये था आपका पाकिस्तान से युद्ध, तब राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है? भाग 9, 8, 7 या फिर 6। पंचायती राज से संबंधित।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, 9 भाग। किसमें? भाग 9 में जो है पंचायती राज के बारे में दिया हुआ है। ये किस आर्टिकल के तहत आता है? तो आर्टिकल याद रखना 243 के तहत। ठीक है, एक चीज़ और बता देता हूँ, देखो प्रेजेंट की अगर बात की जाए, वैसे 22 भाग हैं, भाग पार्ट कितने? 22। देखो क्या होता है, पार्ट होते हैं, पार्ट के अंदर क्या होता है, फिर एक पार्ट 1 बना दिया, पार्ट 2 बना दिया, इस तरीके से। फिर उसके बाद पार्ट के अंदर आर्टिकल आ जाते हैं, अनुच्छेद आ जाते हैं। ठीक है, इस तरीके से बना हुआ होता है। अपना संविधान जो लिखा हुआ है वो इसी तरीके से लिखा हुआ है। ऐसा करने से क्या हो जाता है, संविधान को पढ़ना और लिखना दो और बोलना सब आसान हो जाता है। इस वजह से पार्ट अगर वर्तमान में बात की जाए तो अब 25 हैं। क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि जो 22 से पहले वाले भाग हैं उनमें 2 2 1 1 बढ़ गए हैं। ठीक है, याद रखना। कभी कभी एग्जाम में, लेटेस्ट एग्जाम में आपको भाग 25 भी देखने को मिल सकता है। अगर भाग 22 ऑप्शन में नहीं है तो आप भाग जो है वो 25 लगाना है। क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। पंचायत समिति का गठन होता है जिला स्तर, अनुमंडल स्तर, प्रखंड स्तर या फिर ग्राम स्तर। तो पंचायत समिति का गठन होता है किस पे? ऑप्शन सी, प्रखंड स्तर पर। क्वेश्चन नंबर 9, पंचायत राज को मजबूती प्रदान की गई 74वें संविधान संशोधन, 74वें संविधान अमेंडमेंट, 73वें, 72वें या फिर 71वें। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, 73वें संविधान संशोधन 1992 के द्वारा। ठीक है, पंचायती राज के बारे में बाकी आपको दिया ही हुआ है। पंचायती राज किसके कहने पर लागू हुआ? तो बलवंत राय मेहता समिति के कहने पर। हालांकि बहुत सारी समितियों ने काम किया था मतलब इस पे पंचायती राज के सिस्टम के लिए, लेकिन जो मान्य हुई वो आपकी बलवंत राय मेहता समिति मान्य हुई। ठीक है, ठीक है, कौन कौन से? ग्राम, ब्लॉक और जिला। ठीक है, ग्राम, ब्लॉक मतलब पंचायत और जिला स्तर पर। ठीक है, पीछे से आवाज़ आ रही है, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा काम हो रहा है कहीं पे कंस्ट्रक्शन का। क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं, मतलब कि 450वां। 74वें संविधान संशोधन का संबंध है नगर निगम से, पंचायती राज से, कमजोर वर्गों के आरक्षण से या फिर ये सभी।
तो बहुत आराम से इसका आंसर दे सकते हो, तो ऑप्शन ए नगर निगम से, ठीक है, जो कि आपका 1993 के द्वारा दिया गया है, ठीक है, नगर निगम से। अब सबसे पहले नगर निगम कहाँ बना, तो आपका याद रखना मद्रास के अंदर, उसके बाद आंध्र प्रदेश के अंदर। क्वेश्चन नंबर 11 यानी कि 451 बार, सबसे पहले पंचायती राज कहाँ लागू किया गया? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात या फिर राजस्थान? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी राजस्थान। 2 अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागौर जिले में पंचायती राज सिस्टम लागू किया गया। क्वेश्चन नंबर 452 देखते हैं। पंचायत चुनाव के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु सीमा होनी चाहिए 20 वर्ष, 18 वर्ष, 30 वर्ष या फिर 21 वर्ष। जो आपके पंचायत के चुनाव होते हैं ना, जिला पंचायत के, इसमें क्या होता है, देखो मैं ग्राम स्तर की बात करूं, देखो जो विलेज होते हैं, गांव होते हैं, उसमें क्या होता है, एक प्रधान होता है, ठीक है। अब बहुत सारे गांव को मिला के, जिसके अंदर से लगभग 50, 60, 70 जैसा एरिया बढ़ जाए, उस हिसाब से उसका एक लीडर बनता है, कौन सा, जिसे बोलते हैं जिला पंचायत सदस्य, ठीक है, उसी की बात कर रहा है ये। और फिर जिला पंचायत सदस्यों को और बहुत सारे जिला पंचायत सदस्य को जोड़ लिया जाए तो फिर बनता है आपका ब्लॉक प्रमुख। इसी तरीके से चेन बनती चली जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी 21 वर्ष न्यूनतम चाहिए होती है। क्वेश्चन नंबर 453, निम्न में से कौन सा पंचायती राज के कार्य क्षेत्र में नहीं आता? माध्यमिक शिक्षा, कृषि उत्पादन, ग्राम उद्योग या फिर ग्रामीण सड़कें। थोड़ा सोच के आराम से आंसर दे सकते हो इसका। पंचायती राज के कार्य क्षेत्र में नहीं आता, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए माध्यमिक शिक्षा, जो कि आपका पंचायती राज के सिस्टम में नहीं आती है। आपके किस में आती है? समवर्ती सूची के अंतर्गत आती है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 454, अशोक मेहता समिति का संबंध है बैंकिंग प्रणाली में सुधार, आर्थिक सुधार, पंचायती राज या केंद्र राज्य संबंध। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी पंचायती राज सुधार से इन्होंने संबंधित है? अशोक मेहता समिति। अच्छा, अशोक मेहता समिति थी क्या, थोड़ा सा मैं बताऊंगा आपको, ध्यान से सुनना। ये जैसे कि आपने पता है बलवंत राय मेहता समिति जो है वो पंचायती राज सिस्टम के लिए मान्य कर दी गई, ठीक है, उसी सिस्टम को अपना लिया गया। उसके बाद अशोक मेहता समिति ने भी अपने बताया था, बहुत सारी मैंने बताया था ना समिति बनी पंचायती राज सिस्टम को अच्छा करने के लिए। तो अशोक मेहता समिति ने दो स्तरीय जो है वो बताई थी। त्रिस्तरीय कौन सी थी आपकी समिति? तो आपकी बलवंत राय मेहता जो चलती है, और बाकी दो स्तरीय इन्होंने बताई थी, दो स्तरीय, जिसमें इन्होंने बताया था मंडल के लिए और दूसरा जिला के लिए, मतलब जिला और मंडल के लिए बताया, बाकी गांव के बारे में इसमें जिक्र नहीं किया गया, ठीक है। इसी वजह से बलवंत राय मेहता समिति को मान्य कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर 455, पंचायती राज संस्थान की अधिकतम आय का स्रोत है? सरकारी अनुदान, स्थानीय कर, संघीय राजस्व में अंश या क्षेत्रीय निधि। अधिकतम आय का स्रोत क्या है? जल्दी से आंसर दो इसका। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सरकारी अनुदान पंचायती राज की अधिकतम आय का स्रोत है, सोर्स है। क्वेश्चन नंबर 456, भाषाई आधार पर गठित भारत का प्रथम राज्य था? हरियाणा, केरल, तमिलनाडु या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, 1 अक्टूबर 1953 को भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आपका आंध्र प्रदेश था, ठीक है। इस कमेटी के एक कमेटी बनाई गई थी भाषा के आधार पर, उस कमेटी का नाम नहीं आ रहा मुझे यार, उसके जो हेड थे वो ऐसे KS धर करके नाम था उनका, KS धर, ठीक है। 4 सदस्यीय कमेटी थी। तो भाषा के आधार पर गठित होने वाला प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश। उसके बाद फिर राज्यों का पुनर्गठन हुआ जो कि आपका 1956 में हुआ, जिसमें गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा था? चलो आप बताना कमेंट करके, मैं तो बता सकता हूँ लेकिन आप बताना। 4567 क्या बोलता है? भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? एकल नागरिकता, दोहरी नागरिकता, ए और बी दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, एकल नागरिकता। ठीक है, भारत जो है एकल नागरिकता प्रदान करता है। देखो एक चीज़ और होती है, बहुत सारे देश जो होते हैं वो दोहरी नागरिकता भी करते हैं प्रदान, लेकिन भारत जो है वो एकल नागरिकता ही प्रदान करता है। आप कहीं भी दूसरी जगह चले जाओगे या दूसरी जगह से शादी वगैरह कर लेते हो तो ज़्यादातर ये कानून है पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में कि आप जो है दूसरी जगह वहीं के, मतलब जैसे कि आप अमेरिका जगह स्विट्ज़रलैंड गए, आपने वहाँ शादी कर ली तो आप फिर आपको वहीं की नागरिकता मिल जाएगी। पूरे वर्ल्ड में ज़्यादातर यही कानून है। कुछ ही कंट्री ऐसे हैं जो क्या नाम है इसके अलावा, शादी के अलावा जो है वो नागरिकता देते हैं। क्वेश्चन नंबर 458, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा संघ एवं राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? 310, 312, 314 या फिर 315। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन, जल्दी से बताओ, ऑप्शन डी 315। देखो एक चीज़ बताऊं, मैं कल जो हूँ आपको वो जब होगी ना वो वाली क्लास आपकी जीए जीके की, उसमें मैं आपको एक जो क्राइम रिकॉर्ड है ना अपना यूपी के अंदर, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दूंगा, क्योंकि आपको पता है कि अभी मतलब खूंखार कह सकते हैं, मतलब एक हिसाब से गुंडा विकास दुबे, उसका तो एनकाउंटर हो गया, लेकिन उससे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें, कैसे वो पार्टियों से जुड़ा और कैसे वो इतना बड़ा मतलब हिस्ट्री शीटर बन गया और पता भी नहीं चला। ठीक है, इस बारे में अपने लोग जो हैं जीए जीके की क्लास होगी ना मॉर्निंग में, उसमें मैं बताऊंगा। ठीक है, और यूपी के क्राइम के रिकॉर्ड के बारे में भी जान लेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो दर्ज रिकॉर्ड है ना क्राइम का पूरे ऑल ओवर इंडिया में, वो सबसे ज़्यादा यूपी का ही है। क्वेश्चन नंबर 459 क्या बोलता है? पांडिचेरी को किस वर्ष भारतीय संघ में शामिल किया गया? 1956, 1959 या फिर 1955? 1955 या 1958? तो पांडिचेरी को किस वर्ष भारतीय संघ में शामिल किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी 1959 में। क्वेश्चन नंबर 460, भारतीय संघ में किसी राजभाषा को सम्मिलित करने का अधिकार किसे है? राष्ट्रपति को, संसद को, प्रधानमंत्री को या फिर लोकसभा अध्यक्ष को? किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसको है? तो आराम से बता सकते हो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी संसद को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 461, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया? वर्ष 1947, 1952, 1953 या फिर 1956। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, 1956 को राज्यों का पुनर्गठन किया गया। ठीक है, और इसके जो हेड थे वो आपके थे फजल, ऐसी कुछ नाम था उनका। हाँ, ये आ भी गया, क्वेश्चन भी आ गया। 462, वर्ष 1953 में राज्यों का राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? ये 1953 नहीं होगा, ये आपका 1956 होगा। ठीक है, कर लेना इसे 1956। तो इसके हेड कौन थे? तो ऑप्शन ए न्यायमूर्ति फजल अली। गाइस देखो, मैं किसी भी टॉपिक में आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ, बहुत ढूंढ ढूंढ के क्वेश्चन करा रहा हूँ, कहीं से भी आपका क्वेश्चन बच नहीं रहा है। बस क्या है कि आप जो है ना एक बार पढ़ लिया, दूसरी बार रिवाइज जरूर कर लिया करो। किसी भी चीज़ को मैंने बताया था ना, कंसंट्रेट होके पढ़ा करो, फिर आपको ध्यान रहेगा। संविधान सभा के सदस्य प्रतिनिधि थे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, जनता द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचित। ठीक है, जनता द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य थे संविधान सभा में। क्वेश्चन नंबर 464, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सर्वोच्च न्यायालय या फिर निर्वाचन आयोग। अभिभावक मतलब कि कह सकते हैं एक चलने वाला, लेके चलने वाला, फॉलो करने वाला। देखो कुछ वर्ड ऐसे होते हैं ना जिन्हें समझना आपके लिए ज़रूरी होता है। अब जैसे ही मैंने बताया फॉलो करने वाला संविधान को, तो आपके दिमाग में एकदम आंसर क्लिक कर गया होगा। इसी वजह से अगर कोई वर्ड आपको ऐसा मिलता है Hindi में जो नहीं समझ में आता, वो उसे आप इंग्लिश में देख लिया करो। बहुत सारे वर्ड ऐसे होते हैं जो इंग्लिश में दे दिए होते हैं, Hindi में नहीं समझ में आते, तो उन्हें भी इंटरचेंज करके देख लिया करो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, सर्वोच्च न्यायालय। क्योंकि आपको पता है भारतीय संविधान को जो मतलब फॉलो करके या लेके चलने वाला कौन कराता है? सर्वोच्च न्यायालय ही है। क्वेश्चन नंबर 465, भारतीय संघीय व्यवस्था की एक विशेषता है दोहरी नागरिकता, संविधान की सर्वोच्चता, केंद्र में संपूर्ण शक्ति, शक्तियों का एकीकरण। तो भारतीय संघीय व्यवस्था की एक विशेषता है, एक क्वालिटी क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, संविधान की सर्वोच्चता। क्वेश्चन नंबर 466, भारतीय संविधान का आप किस प्रकार वर्णन करेंगे? आकार में मध्यम, बहुत छोटा एवं सुराहत, विश्व के सबसे विस्तृत संविधानों में से एक, यह लिखित संविधान नहीं है।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, विश्व के विस्तृत संविधानों में से एक। क्वेश्चन नंबर 467, भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का आधार है क्या है? दक्षिण अफ्रीकी संविधान, भारतीय अधिनियम 1935, कनाडा का संविधान या फिर अमेरिकी संविधान। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, दक्षिण अफ्रीकी संविधान, जो कि भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का आधार है। क्वेश्चन नंबर 468, भारतीय संविधान में सबसे ज़्यादा प्रावधान कहाँ से लिया गया है? कनाडा के संविधान से, भारतीय शासन अधिनियम 1935, अमेरिकी संविधान या फिर भारतीय अधिनियम 1919। थोड़ा सोच के आंसर देना, अच्छा क्वेश्चन है ये, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ये पीसीएस लेवल का क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, भारतीय शासन अधिनियम 1935 के द्वारा भारतीय संविधान में सबसे ज़्यादा प्रावधान लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 469, भारत में संविधान संशोधन की शुरुआत कर सकता है राज्य, संसद, आम जनता या फिर राष्ट्रपति। तो संविधान संशोधन की शुरुआत कौन कर सकता है? देखो एक ही क्वेश्चन है, बार बार घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, संसद ही कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 470, भारतीय संविधान में कितने प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाएं हैं? 4, 3, 2 या फिर 1। बहुत इजी क्वेश्चन, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन बी, 3 आपातकालीन व्यवस्थाएं हैं। 352, 56, 360, 471, 471। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है? 14 वर्ष, 16 वर्ष, 8 वर्ष या फिर 12 वर्ष। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, 14 वर्ष। ठीक है, 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने का प्रावधान किया गया है, जो कि आपका आर्टिकल कौन से भी संविधान संशोधन में आता है? 86वें संविधान संशोधन के अंतर्गत आता है। ठीक है, याद रखना।
चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 472, संविधान के किस संशोधन अधिनियम के द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया? 84वां, 86वां, 88वां या फिर 91वां? मैंने अभी बताया था इसके बारे में। ये क्या आपका मूल अधिकार बना दिया गया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, 86वां संविधान संशोधन। क्वेश्चन नंबर 473, भारत के राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दलों का दर्जा कौन प्रदान करता है? प्रधानमंत्री, चुनाव आयोग, संसद या फिर राष्ट्रपति? तो भारत के राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दलों का दर्जा कौन प्रदान करता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, चुनाव आयोग। क्वेश्चन नंबर 474, लोकसभा अध्यक्ष को पदमुक्त किया जा सकता है, किसके द्वारा किया जा सकता है? ऑप्शन पढ़ लें फिर आंसर देना है। सारे बड़े बड़े ऑप्शन हैं इसके। गाइस आवाज़ तो नहीं आ रही बाहर की? थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है इस वजह से। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, लोकसभा के कुल सदस्यों के बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पारित करके। ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष को क्या किया जा सकता है? पद से हटाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 475, नीति निदेशक सिद्धांत शामिल हैं 4, फर्स्ट, सेकंड या फिर थर्ड? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, भाग फोर्थ में। आर्टिकल कौन कौन सा आता है? 36 से लेकर 51 तक नीति निदेशक सिद्धांत में। चलो देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 476, किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? 44, 52, 61 या फिर 42? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, 61वें संविधान संशोधन 1989 के द्वारा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष मतदान की आयु कर दी गई। देखते हैं आगे क्वेश्चन 477, निम्न में से केंद्रीय सूची का विषय नहीं है। विदेशी ऋण, मजदूर संगठन, बैंकिंग या फिर जनगणना।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, मजदूर संगठन, जो कि आपका केंद्रीय सूची का विषय नहीं है। ठीक है, चलो देखते हैं 478। राज्यों में राज्यसभा में राज्यों का दिया गया है समान प्रतिनिधित्व, जनसंख्या के अनुसार सीट, उनकी साक्षरता के हिसाब से सीट, वर्तमान आर्थिक स्थिति के आधार पर सीट। राज्यसभा में राज्यों को दिया गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, जनसंख्या के अनुसार सीट जो है वो राज्यसभा के राज्यों को दिया गया है। अच्छा, अगर ऐसा हो जाए ना, साक्षरता के हिसाब से सीट दी जाए तो सोचो बहुत अच्छा हो जाएगा। मतलब ये साक्षरता वो वाली मैं बात कर रहा हूँ, नेताओं को जो सीटें मिलती हैं बड़ी बड़ी, कोई मतलब कोई ऐसा ही मंत्री है तो वो जो है उसकी साक्षरता के हिसाब से देना चाहिए। इससे क्या होगा, जब वो पढ़ा लिखा होगा, समझदार होगा, तो वो उसी हिसाब से सोचेगा। देखो एक चीज़ होती है, जो शिक्षा क्यों ज़रूरी है, शिक्षा का मतलब ये नहीं कि आप पढ़ के कोई जॉब ही लें, कोई मतलब काम ही करें, कोई नौकरी करें, इसका मतलब ये नहीं। शिक्षा का मतलब ये होता है जब आप अच्छे लेवल से पढ़े हुए होते हैं तो आपके पास दिमाग जो होता है वो ओपन होता है, आप कोई भी काम अच्छे से कर सकते हो, कोई बिजनेस अच्छे से कर सकते हो, और बाकी अपनी पढ़ाई में तो आप अच्छे हो ही। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें आप एक्टिविटी अच्छी कर सकते हो, लोगों की हेल्प कर सकते हो, लोगों का नज़रिया बदल सकते हो सिर्फ पढ़ाई लिखाई से। समझ रहे हैं, इतना फ़ायदा होता है एजुकेशन से। अगर आप मतलब जब भी देखेंगे, चाहे वो पुराने टाइम में या आपके टाइम में, ज़्यादातर नेता क्या होता है, पढ़े लिखे नहीं है। इसी वजह से क्या होता है, वो हमेशा कट्टरपन की बात करते हैं, जिससे कि क्या होता है आपको पता ही है अच्छे से कि वोटिंग का सब एजेंडा चलता है। इसी वजह से देश में कोई भी विकास नहीं। आपको पता है 66,000 वैकेंसी NTPC की रद्द होने के लिए है। अब आप समझ रहे हैं क्यों होने को रद्द होने के लिए है, क्योंकि ये अभी इस पर चल रहा है मुद्दा। ठीक है, अभी देखो क्या चलता है कि रद्द हो जाए पूरी तरीके से या नहीं हो। फिलहाल तो अभी ज़्यादा चल रहा है क्योंकि गवर्नमेंट को इस पर करोड़ों रुपए लगाना पड़ेंगे और प्राइवेटाइजेशन में कुछ नहीं लगाना पड़ेगा और आ जाएगा गवर्नमेंट के पास। ठीक है, तो इस पर मुद्दा चल रहा है। अब आप सोचो सारी चीज़ें प्राइवेट हो जाएंगी, फिर गवर्नमेंट जॉब आएंगी नहीं। अब आप गवर्नमेंट जॉब के लिए कितनी भी तैयारी करोगे फिर बेकार है। आप मेरी बातों को अच्छे से समझ सकते होगे। जैसे कि मान लो LIC है, LIC आपको पता है प्राइवेट के अंडर में आ चुका है, बिक गया है। LIC में जो वैकेंसी आती थी अब वैकेंसी नहीं आएगी, क्योंकि प्राइवेट वाले क्या होता है अपने हिसाब से लगाते हैं। और प्राइवेट में आज के टाइम में आपको कंपटीशन पहले पता ही था कि कैसे काम होता है। जहाँ पे आपको गवर्नमेंट में 20,000 रुपये मिलते थे वो लोग लगाएंगे 5,000 में। ठीक है, इतना फ़र्क हो जाएगा और कंपटीशन भी इतना होगा बहुत ज़्यादा।
लोकसभा क्वेश्चन नंबर 479 क्या बोलता है? लोकसभा का कार्यकाल क्या है? किसी भी हालत में नहीं बदला जा सकता, आपातकाल के समय 1 वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है, 6 महीने तक कभी भी बढ़ाया जा सकता है, या कितने भी समय के लिए बढ़ाया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, आपातकाल के समय 1 वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 480 लास्ट क्वेश्चन है आज का। लोकसभा अध्यक्ष क्या होता है? मत बराबरी पर वोट दे सकता है, वोट का अधिकार नहीं है, दो मत का अधिकार है, दूसरे सदस्यों के समान मत दे सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, बराबरी मत जो है बराबरी पर वोट दे सकता है। जब मतलब मत इधर भी बराबर पड़ गए इधर भी बराबर पड़ गए, तब ये जो है अपना वोट दे सकता है। ठीक है गाइस, वीडियो कैसी लगी लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मॉर्निंग वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो देख लेना जीके की, ठीक है, ध्यान से। Okay bye everyone.